एक वीडियो दे डाली थी ना मैंने उसमें बोर रहे हैं कि दादा दादी आपके साथ क्यों नहीं रहते हैं अच्छा अलग क्यों रहते ऊपर क्यों रहते अकेले मैंने बोला दादा दादी से पूछूंगा मैं यह उपर जाके जिस दिन चुटी होगी तो आज आओ मैं आज अच्छ नहीं होता है वह बाग जाते है थंड होती है थंड है ना बड़ी बारी किसने रहने बाग तो दोस्तों अभी बज रहे हैं सुबाके 11 और अभी मैं सो कर उठ रहा हूं और मेरी मम्मी मेर को कब से डांट रहेगी जल्दी उट जा तो सब से पहले उठते हैं व्लॉग में हम क्या करने वाले हैं और दोस्तों मेरे को सर्दी हो गई है जो थाम हो गया है पूरी रात मतलब डंक से नेंद भी नहीं आगी अग्या गुड मॉनिंग ममी जी आप मेरे को जूट बोल के क्यों जगाते हैं सोजोर क्या जूट बोला कि बारा बज गया है जब जाए प्रांठे गरं यह लग रहा है इस में देशी का अ यह जोग घए घखनावाना हो चुका है ज्याता हो जिक्या नहीं नहीं आदो के आता हूं अब तो आज के दिन का प्लैन यह कि मैं और मेरे ममी हम दोनों जा रहे हैं गाउं तो मेरे मम्मी जिस गाउं को जा रहे है और मैं जिस गाउं को जा रहा हूँ उसका नामे तित्री मैं जा रहा हूं अपनी लया पया ह४का रहा है हमारे कुल देपता जी के पास थोड़ा अगे तक मेरा और मम्मी का रास्ता है सेम रहेगा उसके जलता है ना अराम से आना पाडी लेडी है ममी गिरेंगे नहीं आदत है तो दोस्तों यह ले लिए मैंने सौन पापडी दादी के लिए तो उनको बौत पसंद है अरे यारब यहां किचड अराम से ममजी फिसल नमत आप एक दिन कैसे की रहे थे आप सीडी के उपर तब से होत है अब भी चलना देखे फिर हो जाएंगे कपड़े भी गंदे यहां अब देखो भाई इसको कहां जा रहा है कहां जा रहा है कुन्नू कि यहां देखे दोस्तों जो यह पाड़ी लोग होते हैं न वो इस तरह से समान उठाते थे पुराने टाइम में अब तो बहुत सारे अलग एक्विप्मेंट्स आगे हैं समान उठाने के पर यह दादू ऐसे ही उठा रहे हैं कि एकां स्वीर काक्या लिए आज के इस ब्लॉग में मैं आपको दिखाने वाला हूं ब्यूटी ही ब्यूटी ब्यूटी आफ नेचर क्योंकि मेरे गाउं की तरफ को जो भी रास्ते हैं वह सारे हर्याली से भरे हुए हैं फॉर एक्जंपल आपको मैं यह दिखा दू मेरे मम्मी चल रहे हैं बीच सडक में इधर और उदर जंगल है और ऐसे में जब आप चलोगे ना बहुत ही अच्छी और पॉजटिव एनरजी आती हुआ यहां से उपर जितना भी आप देख सकते हैं ना यह सारा जंगल भात ही सोाइव बहुत ही जंगल ओर यह से उपर से डेयाम पर आप देख रहे हैं यह सब से ठंडी और सब मेरे उपर ऐसे हो गया हो गया चलो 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 हो गया नहीं नहीं हो गया लोगों के घर है ना और लोगों ने जो खेत में मक्की बीजी होती है वहां तक जाता है। जितने हमारे गुन्नू में वह तो प्रभी तो किया था एक दिन चीतना अटैक। तो कहने का म जद्धि ज्नधे यहीं चैनिक शॉंदर गोट पर जानगल केंपिंग करते हो ना तो उतना ही हैं, को सेफ्टी मेजस भी लेने हुंगे अपने साथ देपता डाइनु जी कहते हैं को डाइनु जी किसका स्वरूप है यह आधा प्रफ यह कर रहे है यह पर देखो अच्छबाद है देपता कली लग रहा हूं है यियो गड़े ने चल यह जा रहा है हम्नी चले नहीं चले वेटा हम नहीं चले पाइव ते पुरा हो गापी तंगी कर दिया जिए थे लगड़ी ले जाते थे अधर मारको जबाने के लिए भी लेक्टे जाते थे यहां यहां से लुद भी से दूब भी शेखते थे और दोस्तों दादा दादी के पास हम तीनों भाई जाते रहते हैं पर फर्क बस यह कि पिछली बार फर्स टाइम था जब मैंने ब्लॉग शूट किया वहां का यह मेरा सेकंड टाइम है जो आपके सवाल थी कि दादा दादी आपसे अलग क्यों रहते हैं उनका जवाब हम दा दोस्तों पाड़ी लोग क्यों होते फित क्योंकि यह में चलते हैं रहते हैं चड़ाई चड़ते हैं चलाई चड़ती बार सांस चड़ती है जिस इस श्रीर के लिए बहुत अच्छी उसका एक्सरसाइज उतारता है उससी यह कहां गया अच्छा इन बंद्रों को देखके तो ममी के कमर में दर्द हो गई चल चल की बहुत जादा थक गए है में तो दोस्तों के मिल अवयर कर जाना हुआ था जाना थे अर bluff कersonal music हम चल अब जाना जाना अब भी चल देखें किस के साथ आता है गोनु इस नहीं आपको देखका है अभी गुनू वहाँ देख बेर पास आजा दोखे बाज गुनू ले जाओ ले जाओ इसको अब मैं यूँ बस और ये भीड़ें अबिड़ा तेरियां हो ये वही चीज है जिससे पुराने जमाने में पाड़ी लोग समान उठाया करते थे आज भी यूज होते हैं आज कल के टाइमें भी होते हैं यूज है समान उठाने के लिए जो मैंने पहले एक दाद्दू दिखाया थे वो भी ऐसे इसमें इसमान ले जाते हैं इसमें लकडियां रखिए सर्दियों के लिए किसी ने भाई मेरी आलर टाइट हो गई मेरी सांस फूल गई ये बहुत जादा दोस्तों याद रखना कि कभी भी पाहड़ों में ट्रैकिंग करो और ऐसे पत्ते गेरी हो याद से रखना तो इन पे पैर बड़े सापधानी से रखना क्यूंकि ये जो पत्ते ना ये श्लिपरी होते हैं इस तरह से फिसल जाते हैं कहीं जग़ा इस तरह के हच से हो चुके हैं कि लोग मतलब फिसल… जाते हैं और वह गिर जाते हैं मोरल झालान से तो इस चिस का ध्यान रखें तक तो मैं बहुत गया हूँ पर मैं जब भी चड़ाई चड़ता हूँ तो एक अलग सा …मज़ा आता है इस दर्द है और पेड़ी पेड़ है इस डलान में लगे वे फाइनली मैं एक ऐसी जगा पहुंच गया हूं जहां से मेरे को तीन चार गाहों दिख रहे हैं बिल्कुल सामने एक गाहों तो वोरा शांगडा गर आपने नाम सुना है सर्च कर सकते हो बहुत फेमस टूरिजम प्लेस है और कुछ गाहों बहां पे हैं और यह जो घर है यह गाहों का जो सबसे पुराना गर है वह यह अबेंडन है टाइम के साथ इसमें रेनवेशन नहीं की गई और इसको जो लोग यहां रहते थे उन्होंने कहीं और घर बना लिया और उन्होंने इस घर को छोड़ दिया यह बहु कर दो दो कदम की दूरी में दादी का घर बस ये एक सिंगल मोड बार ही बैटे हुए है तो ये मेरा सहां जी चलो एंटर करते हैं भाई बहुत थक गया मैं आ रहा दादी जी हमारे साथ रहना कर दो शूरू ना ये हो गया बड़ा दूर उसते में दादी बोड़िये सिंघर कर केशी सिंघरी यह यह जंडरी तो यह यह जों पर दुआ है दोस्तों यहां पर एक जगह तlli बोलते हैं उसको ना बहुत ही पूस्ट हो और न बढ़िंद्र कर अब कि बुर जांए पीज्साइव के साथ आपके साथ उसमें लोग बौत प्यारी दादी इस वेडियो धाड़ी दर्डी ते ना उसमें बौर रहे हैं अब के साथ क्यूं नहीं रहते हैं अपर क्यूं रहते हैं पूछूँगा मैं वहाँ चाहँ तो आज आज बताओ क्यों रहते आप तो यहां यहां बोट जमीन यहां अठट भीगे दोनों को अठट कि मारे को हाठ भी इन न को डोलाडी ए ना मेरे जो दिख दादा है उनकी दो वाइप है जो मेरी सगी दादी है छोटी वाली वाइप है और जो बडी दादी है मेरी वो पहले उन से सादी गी ती मेरी दे ने फिर मेरी सगी दादी से इंसे की मैं से milliseconds कि अगर बतलब अगर यह जब दादी डादा चोटे में आते थे ना हमारे गर तो मैं हमेशा बोलता है यही रहो आपिस मच जाओ इतनी का कई को रखनी बते हैं श्यूज करें ऊगा यहां रहते हैं अगर खुद यहां नहीं रहेंगे अवारा जानबर होंगे और मन पी नहीं करता दा दादी का जादा श्यार की तरफ चाने में आशांती मैसूस होती है चालीज लाख लोगों ने देखा आपको सब बच्छा वो रहे दादी बहुत प्यारी दादा बहुत प्यारे और दोस्तों दादा नी अभी यहां दादा गए है काना काना गाउं जो आपको बताया है वह वहां पर चले गए है अब यहां दोनों साथ वो रहें ना बाई पर मैं आई उपर फिर अचा चा और मेरी जो दादी है मेरी दादी ने बच्छपन से पहाडी में इबात किया हर जगा उस ताम मतलब पहाडी लेंग्विश का कल्चर था हर जगा अब तो हिंदी बोलते हैं जाद अतर लोग तो मेर दादी हिंदी बोलते हैं इतनी की समझा आजाए सामने वाले को खाओ ये खाओ क्यों निखा रहे है आप वाकी दोस्तों तो दूस्तों मेरी जो दादी है ना ये मनिकन कसोल सुना अपने उस साइड एक गाउं पड़ता है डड़ेई वहां मेरी दादी का वहां के जो सेब है ना पुरे कुल्लू में बहुत फेमस है क्योंकि बहुत मिठे हो टेस्टी होते हैं तो वह लेकिया है दादी बो रहे है आज कल दिन चोटे आज कल बापस नहीं आएंगे ठंड है वह और यहां पर दादी जी बात करे जो हाइट हाइट में जगाए ना यह जानवर होते हैं ठंड होती है ना जानवर तनी कुछ का रहेंगे जब आग जलाई तब कुछ नहीं होता हूँ वह बाग जाते है पड़ थंड होती है थंड है ना बड़ी बारी किसने रहने बार ऐसा मेरे पेपर 14 तारिक से फिर मैंने सुचा दब तक चल जाता हूँ घर चुटी ना पिर आगया मैं गर अभी दो तीन दीन नहीं हूँ गर मैं सुचा इसके बाद आओंगा मैं दो मिने बाद ही शायद ना मैं सुचा ता मिल लेता हूँ एक वर ठीके बहुत अचा किया ना पीजे दादा जी तो दे दिया मैंने खाया निचे से ओड़ा कान कितने दिन से निया रहत इन चार दिन हो अच्छा अना अब अब आपते के विच्छा अना मैं अब आपते मैं आजाएंगे और मम्मी जिस गाऊं गए वो ये वाला गाऊंगा देखो आना जहां से दिखता है अरह यहां देखो कितना बड़ी आस देनरी लग लिए यह दू पहले बोलता थी आना बमारी यह सारी गाइब करते है यह हां कोई भी बमारी होई कंबरदार्द होई कोई और दार्द होई चुब देखो अब सबको उन के बनाया है गर में नीचे बी जू सोवा मेरे साथ उसने मेरे को सारी रात तंग किया ओ दादी जी खार्ष लागी औ तो अपर दादी जी खार्ष लागी वह तेर को वह दादी जी खार्ष लागी सोने इन उसने दिया पूरी रात भर विजु भाई है मेरा वाई वह सोया था दादी जी के साथ चोटे में तो ऐसा एक था वोला उनका यह थोड़ा मतलब खुड़दूरा होता थोड़ा थोड पर मेरी दादी का आशियाना जहांपे हम आते हैं जब चुटियों में च Лवक घर का पूजागर हमा यहां पर मेरी दादी देखती है अपने फेवरिट सीरियल क्या क्या देखते यहां पिस में दार्मीत दखती रमाएन महह भारत यह आप देख सकते हैं दोस्तों यह पारवती बैली कसोल मनीकंड साइड के सेव हैं जो की बहुत जादा मीठे होते हैं बस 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 नमस्ते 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 जी कैसे हो नमस्ते बैठो बैठो सबी तोटा दीन में चाय निकाल रहे हैं इनके लिए लो बया है जो दादी जी के मेमान आये थे वह खाना खाकर चले गए हैं सारे वह लोग वहां पे वगीचे इस तरफ को वहां पे प्रॉनिंग कर रहे हैं वगीचे में यह हिमाजल की ट्रडिशनल डिश एक शिड्डू कहते हैं इसको इसको घी के साथ खाया जाता है और दूद घी अभी ला रहें दादी गरम करके यह आगे दोस्तों अपरा की तो दोस्तों खाना पीना हो चुका है हमारा अब अलमुस्ट शाम उचुकी है तो यह था अज का ब्लॉग कमेंट करके पक कर बताना कि आज का ब्लॉग कैसा लगा आपको और मेरी दादी के लिए एक लाइक और कमेंट करो शेयर करो वीडियो को और बोलो दादी जी बाई बोलो बाई